नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो ये हैदराबाद से बिलोंग करते एंड एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करते। ये लास्ट दो साल से स्टॉक मार्केट में निवेश करे बट प्रॉफिट है जीरो। तो अभी तक कोई प्रॉफिट इन्होंने नहीं बनाया अपने पोर्टफोलियो के थ्रू। लास्ट में इन्होंने बताया that I hold one year only, kindly help me what I do. तो एक्चुअली में ये लाइन का मतलब मुझे समझ में नहीं आया कि एक साल से होल्ड कर रहे हो या एक साल आप होल्ड और करने वाले हो, बट uh, हम पकड़ के चलेंगे दैट आप इस इन्वेस्टमेंट को, पोर्टफोलियो को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे एंड वहाँ पे क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है eleven lakh fifty nine thousand का। करेंटली पोर्टफोलियो का size eight lakh eighty six thousand का बन चुका है, यानी कि पोर्टफोलियो में अभी हो रहा है चौबीस परसेंट के आसपास का Loss and 2.7 Lakh का Loss इनको हो रहा है। इनके पास बहुत ज़्यादा स्टॉक नहीं है, इन्होंने अपने पोर्टफोलियो में सिर्फ आठ स्टॉक को ही रखा है। पहला जो कंपनी इनके पास है तो ये है ए डब्ल्यू एल। अदानी विलमार में 47,000 का इन्वेस्टमेंट, 75 क्वांटिटी एंड अभी हो रहा है 34% का, यानी कि 16,000 का Loss. अभी अदानी विलमार ये जो कंपनी है अगर देखेंगे तो अदानी ग्रुप के अंडर आता है एंड अदानी ग्रुप के अंडर जो मैक्सिमम कंपनीज हैं उनके वैल्यूएशन थोड़ा हाई आपको देखने को मिलेंगे अभी भी, इतना गिरने के बाद भी। अभी दोस्तों अदानी विलमार के ऊपर जब भी हमने वीडियो पोस्ट किया है एक चीज़ को हमने डिस्कस किया है। देखिए ये बेसिकली एक एफ एम सी जी कंपनी है। आज के दिन market cap fifty one thousand crore and PE ratio यानी कि वैल्यूएशन देखेंगे तो 85 का है। तो मैंने बताया दैट अदानी विलमार में क्यों मैंने निवेश नहीं किया, क्योंकि इससे एक बेटर कंपनी अवेलेबल है जो कि इससे बेटर ग्रोथ पोस्ट कर रहा है एंड इससे सस्ता है। तो मेरे लिए लॉजिक वहाँ पे ज़्यादा बनता है कि मैं वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करूँ। एंड वो कंपनी कौन सा है? वो कंपनी सिंपली वीबीएल। तो वीबीएल अगर देखेंगे तो बेवरेजेस कैटेगरी के अंदर आता है, तो इसका मार्केट कैप अदानी विलमार से ज़्यादा है बट वैल्यूएशन अगर देखेंगे तो अदानी विलमार से काफ़ी कम है। 56 का पी रेशो है जबकि अदानी विलमार का पी रेशो 85 है। महंगा तो है अदानी विलमार। एंड अगर हम ग्रोथ की बात करें तो मार्च के क्वार्टर में सेल्स अदानी विलमार का गिरा 7%, प्रॉफिट गिरा 56%। दूसरी तरफ वीबीएल का अगर हम नंबर देखें तो वीबीएल में एक तो रिटर्न भी बहुत बढ़िया बना है, सेल्स में 37% का ग्रोथ, प्रॉफिट में 68% का ग्रोथ। तो देखिए एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि यहाँ पे लॉजिक कहाँ पर बनता है ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने का। एक कंपनी है महंगा, ग्रोथ है कम, दूसरा कंपनी है सस्ता यानी कि उससे सस्ता, अदानी विलमार से सस्ता एंड ग्रोथ है ज़्यादा। तो मेरे लिए वीबीएल में ज़्यादा लॉजिक बन रहा है तो इस वजह से इन्वेस्टेड हूँ। एंड uh, दूसरी तरफ अदानी विलमार में मैनेजमेंट का भी वो एक जो प्रॉब्लम चल रहा है, जो एलिगेशन लगाए गए हैं, तो वो कब बहुत बड़ा प्रॉब्लम फिर से बन जाएगा वो किसी को नहीं पता है। तो वो भी अगर हेडेक नहीं लेना है तो मेरे लिए तो वीबीएल अच्छा ऑप्शन है। बाकी देखिए आपको कौन सा कंपनी ज़्यादा बेटर लगता है। मैं क्या कर सकता हूँ, मैं जस्ट मेरा जो व्यू पॉइंट है वही आपको बता सकता हूँ, बाकी डिसीजन क्या लेना है वो आपको ही यहाँ पे डिसाइड करना है। Then है डिक्सॉन टेक। तो डिक्सॉन टेक में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट, कितना 5.8 लाख रुपीस का, इधर पे हो रहा है बहुत बड़ा Loss 32% का एंड 1.9 Lakh का Loss हो रहा है डिक्सॉन टेक में। तो 11 लाख में से जो 5-6 लाख है वो डिक्सॉन में ही इन्होंने डाल दिया है। अभी चलिए डिक्सॉन के ऊपर बात करते।
तो डिक्सन का आज अगर आप देखेंगे मार्केट कैप तो सत्रह हज़ार करोड़ है, यानी कि छोटा मिड कैप कंपनी है। Then PE ratio seventy two का मैंने वीडियो पोस्ट किया है मेन चैनल पे, Guide to Investing चैनल पे, तो वहाँ पे प्लेलिस्ट में जाइए, आप वीडियो देखिए how to make ten X return, वहाँ पे double engine triple engine concept के बारे में मैंने आपको बताया। तो डबल इंजन कंसेप्ट के अंदर आता है पीई री रेटिंग। तो पीई अगर देखेंगे ऑलरेडी 72 है, इधर से री रेट होके और ऊपर जाना वो एक मुश्किल काम ज़रूर है, राइट, क्योंकि 72 का पी कम नहीं होता है। अभी काफ़ी टाइम से डिक्सन ने बहुत बढ़िया रिटर्न बना करके दिया, बट लास्ट कुछ टाइम से जो कंपनी का स्टॉक है वो गिरते ही जा रहा है। अगर आप देखेंगे इधर पे काफ़ी ज़्यादा गिरावट हमको कंपनी के देखने को मिला है एंड स्टॉक अगर देखेंगे तो काफ़ी टाइम से चला नहीं है। एक साल का चार्ट में दिखाता हूँ तो एक साल, सॉरी इधर पे पी वाला चार्ट ही ओपन हो गया, तो एक साल के अंदर अगर आप देखेंगे तो डिक्सन का स्टॉक गिरा है बहुत ज़्यादा। चार हज़ार छः सौ रुपये का जो स्टॉक है अभी कहाँ पर आ चुका है, दो हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास, राइट। तो गिरावट तो बहुत ज़्यादा डिक्सन में देखने को मिला है। कंपनी की ग्रोथ की अगर बात करें तो ग्रोथ तो बढ़िया है, सेल्स में अगर आप देखेंगे, प्रॉफिट में अगर आप देखेंगे तो हेल्दी डबल डिजिट ग्रोथ है, बढ़िया वाला ग्रोथ कंपनी ने पोस्ट किया। तो जस्ट एक टाइम पे वैल्यूएशन ज़्यादा था एंड उसी को कम करने के लिए ये जो ग्रोथ है वो सारा फैक्टर इन हो गया। ये ग्रोथ हमको स्टॉक के प्राइस में देखने को मिला ही नहीं, क्योंकि एक टाइम पे 180 का पीई था, तो उस पीई को, उस वैल्यूएशन को कम करने के लिए कंपनी का अर्निंग तो ग्रो हुआ बट स्टॉक का प्राइस ऊपर नहीं गया, जस्ट इस पी को नीचे लाना है इस वजह से। अभी दोस्तों डिक्सन टेक ये जो कंपनी, इधर पे इन्होंने मैक्सिमम एलोकेशन दिया अपने पोर्टफोलियो का। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं आप अपने हिसाब से ये डिसीजन को बताना कि ये सही है या गलत है, या डिक्सन टेक के कुछ पॉजिटिव्स या कुछ नेगेटिव्स आप बता सकते हो। कोई भी कंपनी हो जो भी हमारे पोर्टफोलियो में उसके पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव साइड दोनों अगर पता होगा तो वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा एलोकेशन देने में कि हाँ ये कंपनी में पॉजिटिव्स है तो मैं निवेश करूँगा, बट कुछ कुछ ये नेगेटिव पॉइंट भी है तो इस वजह से मैं बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो इस कंपनी में नहीं दूंगा। तो एलोकेशन में हेल्प मिलता है जब आप एक कंपनी के पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स यानी कि थीसिस एंटीथीसिस दोनों पॉइंटर्स को जानेंगे, राइट। तो जो लोग वीडियो को देख रहे हैं आप चाहो तो इनको हेल्प कर सकते हो बता के कि इन्होंने क्या ये सही डिसीजन लिया है या क्या कुछ नेगेटिव है या ऐसे सोचना चाहिए, आप चाहो इनको कमेंट करके बता सकते हो। अभी मेरा डिसीजन क्या रहेगा, अगर मेरा पोर्टफोलियो होता तो मैं डिक्सन टेक में इतना बड़ा एलोकेशन नहीं देता क्योंकि दूसरे कंपनीज है एंड uh, मैं पर्सनली कहाँ पे सबसे ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड करता हूँ जहाँ पे ग्रोथ अच्छा है, डिक्सन में ग्रोथ अच्छा आने का पॉसिबिलिटी है एंड दूसरा है कि वैल्यूएशन भी रीजनेबल है, तो वो डिक्सन में वैल्यूएशन रीजनेबल नहीं है, तो इस वजह से हाईएस्ट एलोकेशन मैं डिक्सन में पर्सनली प्रोवाइड नहीं करूंगा, मैं दूसरे कंपनी में दे दूंगा हाईएस्ट एलोकेशन। तो ऐसे मैं सोचता हूँ, बाकी देखिए आप। उसके बाद है डीमार्ट, 2.7 Lakh का इन्वेस्टमेंट है, 15% का लॉस हो रहा है। अच्छा कंपनी है, होल्ड करेंगे तो लॉस रिकवर हो जाएगा एंड कंपनी ने पास्ट में भी बढ़िया रिटर्न दिया, अभी भी बिजनेस ग्रो कर रहा है, बिजनेस ग्रो करेगा तो स्टॉक भी ऊपर भागेगा। Then H D F C bank and thirty nine thousand का इन्वेस्टमेंट है, 6% का प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा बैंक है, स्ट्रॉन्ग बैंक है, आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो।
उसके बाद है आईसीआईसीआई बैंक, पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट, दस परसेंट का प्रॉफिट। इधर पे मैं खुद भी इन्वेस्टेड हूँ, तो आईसीआईसीआई बैंक अच्छा कंपनी है, मैनेजमेंट बहुत अच्छा कर रहा है, आप इजीली होल्ड कर सकते हो एंड कम रिस्क के साथ अच्छा पैसा बन सकता है। आज जो प्राइवेट लर्निंग ग्रुप है हमारा, तो उनके साथ एक जो ग्राफ है वो मैंने शेयर किया था दैट इस टाइम पे जो 52 वीक हाई है, यानी कि कौन कौन से जो स्टॉक है वो एकदम हाई लेवल पे, तो बैंकिंग सेक्टर में से सबसे ज़्यादा स्टॉक इस टाइम में 52 वीक हाई पे, यानी कि बैंक्स बहुत अच्छे कर रहे हैं इस टाइम पे। एंड अगर आप देखेंगे तो लार्ज कैप जो कैटेगरी के स्टॉक्स है वो भी बहुत अच्छे कर रहे हैं एंड वही ज़्यादातर 52 वीक हाई के आसपास है। तो वो चार्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है किसी को अगर प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन करना है, जहाँ पे हर दिन आपको लर्निंग मिलेगा, स्टॉक मार्केट स्टॉक्स के रिलेटेड अपडेट्स मिलेगा, तो नीचे Upstox का लिंक मिलेगा, उसके थ्रू अकाउंट ओपन करके आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जो भी आपको मेन चैनल पे मिलता है उससे बहुत गुना ज़्यादा आपको लर्निंग ग्रुप में मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी इन्फोसिस, 84,000 का इन्वेस्टमेंट, 21% का loss. Infosys is a good company and strong company, but Infosys में क्या है कि गाइडेंस कंपनी ने ज़्यादा दिया नहीं है 2024 फाइनेंशियल ईयर के लिए, तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव ग्रोथ एक्सपेक्टेड नहीं है, अभी थोड़ा सा कंसोलिडेशन पॉसिबल है इन्फोसिस में। देन है आईआरसीटीसी एंड इधर पे 72,000 का इन्वेस्टमेंट, 20% का हो रहा है इनको लॉस। तो चलिए स्टॉक्स का में तो थोड़ा डिटेल में हम बात करने की कोशिश करते हैं। तो आईआरसीटीसी का आज अगर साइज देखेंगे तो ये पचास हज़ार करोड़, पीई देखेंगे तो वो 53 का, आरओसी रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत बढ़िया, कर्जा जितना है उससे बहुत ज़्यादा कैश है, debt free company, net debt free company आप इसको कह सकते हो। अभी चलिए पीई के ऊपर ही बात करते हैं। तो पीई आईआरसीटीसी का एक टाइम पे कहाँ पर चला गया था, 300 के ऊपर, 300 के ऊपर, राइट। तो ऑब्वियसली बहुत महंगा था। उसके बाद स्टॉक भी गिरा एंड कंपनी का जो अर्निंग है वो भी इंक्रीज हुआ। ये दोनों ट्रिगर ने इनका जो पीई रेशियो इसको बहुत ही नीचे लाकर खड़ा कर दिया, ओके। पर दोस्तों हमारे पास ज़्यादा लंबा डेटा नहीं है कि आईआरसीटीसी का एवरेज पी क्या, क्या था पास्ट में, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो लिस्टिंग तो आईआरसीटीसी का बहुत पुराना नहीं है, राइट। तो इस वजह से हमको ज़्यादा लंबा डेटा मिलेगा नहीं आईआरसीटीसी के रिलेटेड। तो अभी क्या ये सस्टेनेबल पीई है 53 का, वो आगे जाकर ही पता चलेगा। बट गवर्नमेंट भी काफ़ी कैपेक्स कर रहा है, बिजनेस में ग्रोथ आ रहा है, मार्च का रिजल्ट आया नहीं है, देखेंगे मार्च का कैसा रिजल्ट आता है, बट बिजनेस में ग्रोथ स्टार्ट हो चुका है एंड ग्रोइंग वाले कंपनी में आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। आईआरसीटीसी के बाद लास्ट कंपनी इनके पास है रेणुका एंड छः हज़ार छः सौ का छोटा सा इन्वेस्टमेंट है। ये अगर टेन एक्स भी हो जाए तो भी इनके पोर्टफोलियो में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, बट फिर भी है इनके पोर्टफोलियो में, तो चलिए बात कर लेते। तो श्री रेणुका शुगर्स, ओके, तो ये कंपनी का मार्केट कैप आज 9,900 करोड़ है। एक चीज़ देख के मैं ऐसे कंपनी को इग्नोर कर दूंगा, एक तो कर्जा बहुत ज़्यादा है, 5,400 करोड़ का कर्जा, पीई रेशियो नहीं है, आरओसी सिंगल डिजिट में, रिटर्न ऑन इक्विटी भी नहीं है, तो ये कुछ चीज़ें इसको देख के मैं इग्नोर कर दूंगा। एंड सेकेंड चीज़ क्या है, आप खुद भी देख सकते हो कि आज से यहाँ पे 2022 ये है, आज से 10 साल पहले 2012 ये है, सेल्स अगर देखेंगे 12,300 करोड़ था एंड इधर पे देखेंगे तो 6,400 करोड़, बिजनेस तो ग्रो ही नहीं हुआ। तो ऐसे कंपनी में पैसा क्यों डाले कि बिजनेस ग्रो नहीं हो रहा है, क्योंकि जहाँ पे बिजनेस ग्रो नहीं होगा तो स्टॉक रिटर्न कैसे देगा बना करके, राइट। तो वो पॉइंट आप ज़रूर एक बार सोच के देखिए कि कैसे कंपनी को अपनी पिक की है। हाँ ठीक है, कम एलोकेशन आपने दी है, बट फिर भी अगर आपको रिस्क लेना है तो अच्छी कंपनी में लीजिए, वहाँ पे कुछ लर्निंग भी मिलेगा, ऐसे गैम्बलिंग करके तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा।
तो दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। आपको इनका पोर्टफोलियो कैसा लगा एंड आपके हिसाब से क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है, आप चाहो तो इनको कमेंट करके बता सकते हो। अभी देखिए जो लॉस आपको हुआ है, ओके, तो लॉस सारे इन्वेस्टर को होता है, मुझे भी होता है एंड मुझे पहले भी हुआ था एंड बड़े से बड़े इन्वेस्टर को भी स्टार्टिंग फेज में बहुत ज़्यादा लॉस झेलना पड़ा है। अगर आप उनकी इंटरव्यूज़ देखेंगे, उनके बायोग्राफी जाके पढ़ेंगे, जितने भी बड़े इन्वेस्टर का नाम आज सुनते हो आप, 20 साल पुराने, 30 साल पुराने, तो उन सारे लोगों ने बहुत ज़्यादा लॉस किया है एंड आज भी करते, आज भी वॉरेन बफेट को लॉस हुआ है पेटीएम में, राइट। तो इस वजह से ये बड़ी बात नहीं है कि आपको लॉस हुआ है, बट ये लॉस आपने सीखा है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो आप देखिए कि लॉस आपको क्यों हुआ, क्या गलती आपने की है, कौन से वैल्यूएशन पे आपने निवेश किया, क्या वो ही एक रीज़न है वैल्यूएशन, या कंपनी का बिजनेस अपने ठीक तरीके से पड़ा नहीं या बिजनेस ग्रो नहीं कर रहा है, तो वो रीज़न आपको ढूंढ कर निकालना पड़ेगा। बाकी आप जहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, ओके, तो वो कंपनी में आप पहले तो ग्रोथ देखिए कि कैसा ग्रोथ आ रहा है, मैनेजमेंट क्या गाइड कर रहा है, मैनेजमेंट में क्या क्रेडिबिलिटी है भी या नहीं, तो वो आपको देखना पड़ेगा। एंड वो देख के आप कंपनी को चूज़ कीजिए एंड उसके बाद वैल्यूएशन देखिए, वो अगर आपके फ्रेमवर्क में फिट बैठता है तो आप उसके बाद निवेश करने के बारे में सोच सकते हो। ओके, हम इस चैनल पे काफ़ी सारे कंपनीज के ऊपर डिस्कस करते हैं जो अच्छे वाले हैं, लाइक वीबीएल के ऊपर हमने किया एंड टाइटन कंपनी है जो कि काफ़ी कंसिस्टेंट है, हमने एसआरएफ के ऊपर डिस्कस किया तो एसआरएफ को भी आप पढ़िए जाके, तो वो भी इंटरेस्टिंग कंपनी है। लार्ज कैप के अंदर इधर पे रिस्क बहुत कम है। मिड कैप के अंदर के आई के ऊपर हमने डिस्कस किया था एंड वो स्टॉक तो भागते ही जा रहा है। एंड पॉलीकैब भी है एक इंटरेस्टिंग कंपनी है, तो वो कंपनी को भी पढ़ सकते हो, राइट। मेन चैनल पे आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग कंपनी पता लगेगा एंड, uh, उनके बारे में अपडेट हम प्रोवाइड करते हैं, वो आप ज़रूर जाके पढ़िए, ट्रैक कीजिए एंड उसके बाद एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाने की कोशिश कीजिए। ओके, चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में इनका पोर्टफोलियो कितना वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट हमने लिया है एट लाख एट्टी थाउजेंड का, लॉस होने के बाद का जो फिगर है। देन एक्सपेक्टेड रिटर्न अगर 16% का लेते हैं एंड अगर ये अपने पोर्टफोलियो को 15 इयर्स तक कंटिन्यू कर लेते हैं तो आफ्टर 15 इयर्स ये जो 8 Lakh का पोर्टफोलियो है ये चला जाएगा 81 Lakh पे। तो आज जो आपको 2-3 Lakh का लॉस बहुत बड़ा दिख रहा है, तो एक लॉन्गर व्यू में अगर देखेंगे तो वो लॉस ज़्यादा बड़ा नहीं है, राइट। तो पोर्टफोलियो को ठीक ठाक बना के भी आप अपना लॉस को रिकवर कर सकते हैं, लॉन्ग रन में एक अच्छा वेल्थ इस इन्वेस्टमेंट के थ्रू आप क्रिएट कर सकते हो। एंड ये तो हमने करेंट इन्वेस्टमेंट ही लिया है। अगर आप हर महीने या हर साल या हर छः महीने थोड़ा थोड़ा और इन्वेस्टमेंट करते हो तो ऑब्वियसली ये फिगर 1 करोड़ के ऊपर भी चला जाएगा। तो आप देखिए कि आपके पास कैसे टाइप के स्टॉक है एंड क्या वहाँ पे 16% सी ए जी रिटर्न पॉसिबल है। कैसे आप देखेंगे, आप सिंपली कंपनीज के वैल्यूएशन एंड अर्निंग ग्रोथ को देखिए। अगर वैल्यूएशन ज़्यादा है तो वहाँ पे एक ही इंजन काम करेगा एंड वही अर्निंग्स ग्रोथ वाला। तो मैनेजमेंट का गाइडेंस आप देख सकते हो एंड कौन कौन आप अटेंड कर सकते हो। टाइम नहीं है तो आप यूट्यूब में जाकर सर्च करना, कोई भी डिक्सन आपके पास है तो डिक्सन क्वार्टर फोर कौन कौन आप सर्च करना तो आपको मिल जाएगा वीडियो, तो वो जाके सुनिए मैनेजमेंट क्या गाइड करे। बहुत सारे स्मार्ट एनालिस्ट है, बहुत सारे स्मार्ट इन्वेस्टर है जो क्वेश्चन पूछेंगे मैनेजमेंट से कि ऐसा क्यों हुआ, आगे क्या होगा, कहाँ से बेनिफिट मिलेगा, इधर पे ये क्या हुआ, तो वो सारा कुछ आपको पता चलेगा। आपका बिजनेस का जो अंडरस्टैंडिंग है वो बेसिकली और इंक्रीज हो जाएगा, राइट। एंड वही एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये काम आप करेंगे तो 90% रिटेल इन्वेस्टर के आगे आप निकल जाएंगे।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे, जिससे हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.